तो ये देखो प्यारे बच्चों, ये rainbow वाला क्वेश्चन कई बार पूछते हैं सब, ये बहुत याद आता है उनको ये क्वेश्चन। तो इस क्वेश्चन को कई बार पूछा गया है, तो इसको मैं एक बार और एक्सप्लेन कर देता हूँ, ठीक है ना। During a clou-, cloudy day, <coughs> obviously तेज तर्रार धूप होगा तो rainbow नहीं होता है। जब क्लाउडी होती, बारिश की बूंदें आसमान में होती हैं। A primary and a secondary rainbow में भी क्रिएटेड, ठीक है। अब ये primary और secondary अगर rainbow क्रिएट होती है तो क्या प्रॉपर्टी है? Primary rainbow is due to double internal reflection and form above the secondary. Double internal reflection कभी नहीं होता primary में, सिंगल होता, तो फर्स्ट ऑप्शन रॉन्ग है। Primary rainbow is due to double internal reflection and form below the secondary, तो इसे डबल तो होता ही नहीं है, तो ये भी गलत है। Secondary rainbow is due to double internal reflection, ये बिल्कुल सही है कि जो secondary rainbow होता है उसमें डबल इंटरनल रिफ्लेक्शन होता है, दो बार टी आई आर होता है। यहाँ आप डायग्राम में देख सकते हो, एक बार लाइट रे यहाँ से गई, एक बार यहाँ, फर्स्ट टाइम यहाँ हुआ और फर्स्ट दूसरे टाइम यहाँ, तो दो बार। और इसके ऊपर, मतलब अगर यहाँ पे अपनी secondary बन रही है तो पहले primary, इसके ऊपर primary रहेगा, and form above the primary rainbow, मतलब सॉरी उल्टा बोल दिया मैं, मतलब primary नीचे रहेगा और इसके ऊपर secondary रहेगा, ठीक है ना। तो ये जो ऑप्शन है वो थर्ड सही है। Secondary rainbow is due to single inter, single तो होता ही नहीं है, तो ये गलत है, ठीक है ना। तो ये आप अच्छे से देख लो दोनों डायग्राम में बेहतर तरीके से कि जो primary rainbow है वो उसका एंगल ऑफ हॉरिजॉन्टल से थोड़ा सा कम होता है, secondary का थोड़ा ज़्यादा होता है। और एक बार यहाँ टी आई आर हुआ, देख रहे हो, एक बार फर्स्ट टाइम यहाँ हुआ है और फर्स्ट टाइम हुआ है, और ये इसके ये नीचे रहेगा और ये इसके एबव द primary rainbow, मतलब primary rainbow नीचे रहता है, इसके ऊपर यहाँ पे secondary बनेगा और उसमें दो बार टी आई आर होगा।